हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माइ यूट्यूब चैनल मनकोल अकाडमी फ्रेंड्स अगर आप मेरे वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करें आज की वॉक्यप सेशन में मैं आपके लिए लाई हूँ वन वर्स सब्स्टिटूशन तो चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट वर्ड है ओटो बायोग्राफी जिसका मतलब होता है आत्मकता और रिकॉर्ड ओफ वन्स ओन लाइफ रिटन बाय वनसेल्फ इसका हिंट है ओटो वाले में आटो और बाय किया तो बाय आटो और बाय को आटो बायोग्राफी से लिंक करके इसे याद कर सकते हैं आज का नेक्स्ट वर्ड है कॉन्टेंप्ररी जिसका मतलब होता है समकालीन बिलॉंगिंग तू दा सेम टाइम इसका हिंट है कॉन टाइम पर हमारे समकालीन पैदा हुआ। इसमें आप कॉन टाइम और कंटेंप्ररी इन दोनों को लिंक करके फ्रेंड्स इसे याद कर सकते हैं। आज का नेक्स्ट वर्ड है पैसल जिसका मतलब होता है मूसली। इसका हिंट है पिस्टल के साथ साथ रामफल ने हम पर मूसली से भी वार किया। इसमें आप पिस्टल और पैसल दोनों को कनेक्ट करके इसे लिंक करके इसे याद कर सकते हैं। आज का नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स डर्मेटोलोजी जिसका मतलब होता है तवचा का अध्यन। इसका हिंट है डर्मतोजी मुझे आपकी तवचा का अध्यन करना है। इसमें आप डर्मत ओजी और डर्मेटोलोजी इन दोनों को लिंक करके इसे याद कर सकते हैं आज का नेक्स्ट वाड़ एफ प्रेंट सौपोरी फिक जिसका मतलब होता है नीन लाने वाली और शदी और ड्रग बेट इंड्यूस ड्राउजीनेस और स्लिप इजीली इसका हिंट है मैंने सफर किया बेफिक्र क्योंकि मैंने नीन लाने वाली और शदी लीती इसमें आप सफर और बेफिक्र को सौपोरी फिक से लिंक करके इसे याद कर सकते हैं Friends, आप नीचे comment section में अपना comment डालके मुझे बता सकते हैं कि आपको मेरी videos कैसी लग रही है। चलिए आज का next word देखते हैं, जो है, Confectioner, जिसका मतलब होता है मिठाई बेचने वाला, A person that makes or sells cake and sweets, इसका hint है, कौन fix किया है यहां मिठाई बेचने वाले की दुकान, इसमें आप confix और confectioner, दोनों को करके आप इसे याद कर सकते हैं। हच का seventh word है, Clack, जिसका मतलब होता है किराई के प्रशनसक, A group of people who are paid to clap a performer और public speaker, इसका hint है, किले में किराई के प्रशनसक मौजूद है, इसमें आप किले और क्लैक दोनों को लिंक करके इसे याद कर सकते हैं। आजका next word है, cluster, जिसका मतलब होता है समू या जुन्ड, A group of things of the same type, इसका hint है, कल सब लोग अपने इस्तर से बात करने के लिए जुन्ड बनाएंगे। इसमें कल और इस्तर, इन दो शब्दों को आप लिंक करके cluster शब्द याद कर सकते हैं। आजका next word है, friends, teoricide, जिसका मतलब होता है, sand हत्या, the killing of a bull, इसका hint है, किस तरीके से उसने sand की हत्या कर दी। Teoricide और किस तरीके से, इस दोनों को लिंक करके आप इसे याद कर सकते हैं। Friends, side, side एक root word है, जिसका मतलब होता है, हत्या, यह चीज मैंने आपको पहले भी मेरे वीडियो में बताई है, आज हम फिर से इसे देख रहे हैं। आजका next word है, servicide, जिसका मतलब होता है, हिरन की हत्या, the killing of a deer, इसका hint है, service के दौरान उसने हिरन की हत्या कर दी। इसमें आप service और service side इन दोनों को link करके इसे याद कर सकते हैं। Thank you friends for watching my video, keep learning, keep sharing। Thank you. झाल झाल